हेलो गाइस, मेरा नाम तुषार है, आप देख रहे हो ubox tech. आज मैं आपको बताऊँ कि आप iOS में रिकवरी प्रॉब्लम या बूट लूप की प्रॉब्लम या इस तरह की और भी प्रॉब्लम्स को आप एक ही जगह से कैसे ठीक कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं यूज़ करूँगा iMyFone का Fixppo software. इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो ये सॉफ्टवेयर काफ़ी टाइप्स की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर आपके जेल ब्रेक करते टाइम तो भी ये सॉफ्टवेयर उसको ठीक कर सकता है। उसकी रिटर्न गाइड आप यहाँ से देख सकते हैं और बाकी मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि इसे कैसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ से इसे डाउनलोड कर लें, फिर इसे इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद आपका कुछ इस तरह का खुल जाएगा और आपको यहाँ पे इस तरह के चार ऑप्शंस दिखेंगे। स्टैंडर्ड मोड में आपकी बेसिक प्रॉब्लम फिक्स हो जाएंगी और एडवांस मोड में आपकी अगर आपका स्टैंडर्ड मोड काम नहीं करता है तो अभी आप इसे यूज़ करें। स्टैंडर्ड मोड में आपका डेटा वाइप नहीं होगा और एडवांस मोड में आपका डेटा वाइप हो जाएगा। तो जैसे कि आपका फ़ोन रिकवरी में फंस गया है और ये बूट नहीं हो रहा है तो भी आप इससे इसे फिक्स कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर से आप रिकवरी से बूट भी कर सकते हैं और उसे बाहर भी आ सकते हैं। तो इसके लिए आप ये लास्ट वाला ऑप्शन ट्राई करें। इसके लिए आप अपना फ़ोन केबल से अपने लैपटॉप में अटैच कर दें और यहाँ पे एंटर या एग्जिट रिकवरी मोड पे आप क्लिक कर सकते हैं। फिर आपका फ़ोन इस तरह रिकवरी से आउट हो जाएगा और आप इसे बिना बटन कॉम्बिनेशन के भी यहाँ से रिकवरी मोड में बूट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसे केबल से अटैच कर रखा है, तब ये वर्क करेगा। तो आप इसी सॉफ्टवेयर से ही इसे रिकवरी में वापस बूट भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं रिकवरी में वापस आ चुका है। और अगर आपको मैनुअल रिकवरी में जाना हो तो केबल लगा के volume up volume down button एक बार प्रेस करें और पावर बटन होल्ड रखें।
आपको पावर बटन तब तक होल्ड रखना है जब तक आपकी इस तरह की स्क्रीन नहीं आ जाती। अब मैं आपको स्टैंडर्ड मोड दिखाता हूँ। इसमें अपना डिवाइस कनेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक करें और फिर आपका फ़ोन डिटेक्ट करके उसका फर्मवेयर को डाउनलोड करेगा। डाउनलोड और एक्सट्रैक्ट में थोड़ा टाइम लग सकता है, इसलिए आप वेट करें। ध्यान रहे इस टाइम आपका फ़ोन रिकवरी मोड में होना चाहिए, तभी वर्क करेगा। इसके बाद स्टार्ट पे क्लिक कर दें, फिर आपके फ़ोन में जो भी दिक्कत होगी ये फिक्स कर देगा। इसके बाद आपका फ़ोन थोड़ा सेटअप दिखाएगा, फिर बूट हो जाएगा और फिर आपकी जो भी इस तरह की छोटी मोटी प्रॉब्लम जो इसमें लिस्टेड है उसे फिक्स हो जाएगी। और इसके बाद अगर आपका स्टैंडर्ड मोड काम नहीं करता तो आप एडवांस मोड यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपका डेटा वाइप हो जाएगा और ये रोम को फ्रेशली इंस्टॉल करेगा। तो हमने फर्मवेयर ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो ये सिर्फ इसे एक्सट्रैक्ट करेगा और डायरेक्टली इंस्टॉल कर देगा। अगर आपका फ़ोन जेल ब्रेकड है तो इसे अनजेल ब्रेक कर देगा। ध्यान रहे इस प्रोसेस में आपका डाटा वाइप हो जाएगा। और अगर आपका फ़ोन रिकवरी मोड में नहीं है तो आप उसे इस तरह रिकवरी मोड में डाल दें, फिर आपको ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा और इस प्रोसेस में थोड़ा देर लग सकता है। फिर आपका phone as a new device खुलेगा, उसमें आप सेटअप करके इसको यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मेरा फ़ोन यहाँ पर नॉर्मली खुल चुका है, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं हुई है। तो अगर आपका फ़ोन आपको रीसेट करना है तो इसमें रीसेट के दो मोड है, स्टैंडर्ड और हार्ड रीसेट। अगर आपको रीसेट में कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप इसे यहाँ से रीसेट भी कर सकते हैं।
और अगर ये स्टैंडर्ड रीसेट नहीं कर पाता है तो आप हार्ड रीसेट में भी ट्राई कर सकते हैं। ये भी सेम आपका रोम दोबारा इंस्टॉल करेगा और जो भी फ़ोन की प्रॉब्लम होगी वो फिक्स हो जाएगी। ये सेम पिछली वाले की तरह है, आपको रोम दोबारा इंस्टॉल करके जो भी प्रॉब्लम होगी फ़ोन में फिक्स हो जाएगी। तो इस तरह आप इसे बेसिक सेटअप कर लें, फिर आपका फ़ोन खुल जाएगा। तो इस तरह आप आईफोन में कोई भी प्रॉब्लम को एक ही सॉफ्टवेयर से फिक्स कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।